Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इजी क्विक चटपटा सा स्टार्टर की रेसिपी। इसे आप अपने गेस्ट के लिए बना सकते हैं, इवनिंग स्नैक पर बना सकते हैं या फिर किसी दावत या पार्टी के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट स्टार्टर है। तो अगर आपके पास टाइम कम है और आप कुछ अच्छा सा बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए बोनलेस चिकन, जो मैंने आधा किलो लिया है और बाइट साइज़ में इसे कट कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून नमक, Red chili sauce लेंगे one teaspoon, dark soya sauce लिया है half teaspoon, vinegar one teaspoon, cornflour लेंगे इसमें फोर टेबल स्पून इसे अच्छी तरह से कोट करने के लिए। और इसमें ऐड करेंगे हम एक अंडा। इसके साथ लेंगे हम वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे आप चाहें तो आधे घंटे के लिए रख सकते हैं, नहीं तो आप इसे डायरेक्ट फ्राई भी कर सकते हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे आधे घंटे के लिए रख दीजिए, नहीं तो इसे डायरेक्ट फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने तेल गरम कर लिया है। मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से ये बिल्कुल कलर पकड़ लेगा लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। जब एक साइड से इसका कलर अच्छा सा आ जाए इसे फ्लिप कर देंगे और आप इसे किसी भी नाइफ़ से या टूथपिक से चेक कर लीजिए कि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही झटपट सी मैरिनेशन है और इसे झटपट से फ्राई कर लेंगे। इसमें कोई ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। अब यहाँ पर हम एक सॉस बनाएंगे। उसके लिए हमने एक कढ़ाई ले लिया है, कोई भी वॉक ले लीजिए। इसमें ऐड करेंगे four to five tablespoon oil. जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड करेंगे हम बिल्कुल बारीक कटा हुआ लहसुन टू टेबल स्पून, जूलियन अदरक ऐड करेंगे। इसमें जो लहसुन का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आएगा, तो थोड़ा सा ज़्यादा हम डालेंगे। हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून Tomato sauce. यहाँ पर फ्लेम को लो रखना है। Half teaspoon soya sauce, one teaspoon red chilli sauce. Red chilli sauce थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप टू टीस्पून भी कर सकते हैं। वन टेबलस्पून हनी ऐड करेंगे, शहद, और वन फोर्थ कप पानी ऐड करेंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करके और एक बॉईल आने देंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून Vinegar. जब इसमें उबाल आने लगे इस टाइम हम ऐड करेंगे पानी। थोड़ा सा पानी लिया है मैंने फोर टू फाइव टेबल स्पून और उसमें वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर को डिज़ोल्व कर लिया है। तो ये हमारे सॉस को थोड़ा सा थिकनेस देगी।
तो आपको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। अगर ये सॉस थोड़ा सा ज़्यादा थिक हो जाए तो आप थोड़ा पानी ऐड करके उसे बैलेंस कर सकते हैं। अब इसके साथ साथ ऐड करेंगे हम जूलियन अदरक और जो हमने फ्राई किया था चिकन, इसे ऐड कर देंगे। तो हमने जो सॉस बनाया है ये इतना है कि चिकन को अच्छी तरह से कोट कर ले। तो ये जनरली ड्राई साइड पे ही होता है, बहुत ज़्यादा इसमें ग्रेवी नहीं होती है। यहाँ पर नमक भी आप टेस्ट करके डाल ली, अगर थोड़ा सा कम लगता है तो आप ऐड कर सकते हैं। इसके साथ इसमें डाला है हमने सफ़ेद तिल वन टीस्पून, हरी प्याज थोड़ा सा ऐड करेंगे इसके अंदर। वन फोर टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे। तो ये लास्ट में ऐड करने से ना बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है काली मिर्च का और बहुत अच्छी सी खुशबू भी आती है। फाइनली इसे हम गार्निश कर देंगे सफ़ेद तिल से, हरी प्याज से। बिल्कुल गर्मा गर्म इसे हम सर्व करेंगे। तो आप अपने गेस्ट के लिए बनाइए या फिर अपनी फैमिली के लिए बनाइए, सबको बहुत ही पसंद आएगा। बच्चे हों या बड़े हों, सबका फेवरेट हो जाएगा। तो ये हमारा हनी चिली गार्लिक बन के रेडी है। और जब इसे सर्व करेंगे तो इसे गार्निश कर देंगे हम सफ़ेद तिल से, हरी प्याज और जूलियन अदरक से। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। बहुत ही इजी और क्विक है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रेस्टोरेंट स्टाइल chicken malai tikka ki recipe. बिना तंदूर बिना अवन के बनाएंगे, लेकिन इसका टेस्ट इतना ज़बरदस्त है जैसे लगेगा आपने इसे तंदूर में बनाया है। और जिसे भी आप खिलाएंगे उन्हें लगेगा कि आपने इसे रेस्टोरेंट से मंगाया है। किसी भी पार्टीज़ में या दावत में आप इसे एज अ स्टार्टर बना सकते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो बोनलेस चिकन और इसे मैंने टिक्का साइज़ में कट कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्चों का powder, one and half table spoon अदरक लहसुन का पेस्ट और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे, जिससे कि सभी मसाले अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएं। अब इसमें ऐड करेंगे हम दही वन फोर्थ कप, जिसे मैंने छन्नी में रख दिया था और इसमें से एक्स्ट्रा पानी निकल गया है। तो हमें गाढ़ा दही यूज़ करना है। Half cup fresh cream use करेंगे, अमूल का फ्रेश क्रीम मैंने यूज़ किया है। हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड करेंगे टू टीस्पून। गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे हम वन एंड हाफ टी स्पून। नमक हाफ टी स्पून ऐड किया है, टोटल मैंने वन टीस्पून ऐड किया है। वन फोर्थ टी स्पून सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, कसूरी मेथी वन टीस्पून।
हरा धनिया थ्री टेबल स्पून ऐड करेंगे, बिल्कुल बारीक कटा हुआ, और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसे कम से कम चार घंटे के लिए आप रख दें या फिर ओवरनाइट फ्रिज में रख दीजिए। चार घंटे बाद अब इसमें मैंने ऐड किया है वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब ये रेडी है पकाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में four to five tablespoon oil गरम कर लिया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें हम अरेंज कर देंगे चिकन के पीसेस। जितने आपके पैन में आए उतने आप ऐड कर दीजिएगा। और इसके ऊपर आप थोड़ा सा जो मसाला है जिसमें मैरिनेट किया था वो मसाला इसके ऊपर थोड़ा सा लगा देंगे। जितने आए मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसे हम ढक कर पकने देंगे और जब एक साइड से इसका कलर आ जाए तो इसे हम फ्लिप कर देंगे। फिर से इसे ढककर हम पकाएंगे और जब इसमें दोनों साइड से अच्छा सा कलर आ जाए और ये बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाए, इसके बाद इसे मैंने निकाल लिया है। अब इसी पैन में मैं बाकी बचा हुआ जो चिकन है उसे भी अच्छी तरह से पका लूँगी। आप चाहें तो एक साथ दो पैन भी ले सकते हैं। अगर आपके पास छोटा पैन है तो आप एक साथ दो पैन में भी रख सकते हैं, तो आपका टाइम भी सेव हो जाएगा और एक साथ पूरा चिकन रेडी हो जाएगा। तो सेकंड बैच भी रेडी है और मैंने सभी को एक ही पैन में डाल दिया है। अब इसे हम स्मोकी फ्लेवर देंगे। इसके लिए हमने एक बोल लिया है और इसमें एकदम गर्म चारकोल रखेंगे, थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल करेंगे और इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे। दो से तीन मिनट के बाद इसमें बहुत ही बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा, जैसे कि तंदूर से आपने बना के निकाला हो बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कंटेनर में सर्व किया है, जैसे कि रेस्टोरेंट वगैरह में देते हैं। तो इस तरह से अगर आप सर्व करेंगे तो सबको यही लगेगा कि आपने रेस्टोरेंट से ऑर्डर किया है। इसके ऊपर फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे हाफ कप, थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और यहाँ पर मैंने थ्री टेबल स्पून बटर को मेल्ट कर लिया है, तो इसके ऊपर मेल्टेड बटर ऐड करेंगे और ये हमारा बहुत ही टेस्टी चटपटा chicken malai tikka बनके रेडी है। आप इसे घर में बनाइए, अपने गेस्ट के लिए बनाइए, खा के सभी बहुत ही इंजॉय करेंगे। तो इसे आप हरी चटनी के साथ ज़रूर सर्व करिए। और ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं। आप चाहें तो इसे सीख में भी लगा के आप बना सकते हैं या फिर आप इसे इस तरह से भी बना सकते हैं।
आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken boti fry बनाने की रेसिपी और बहुत ही इजी है, सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ बन जाते हैं, बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी है। आप किसी भी पार्टी या दावत में एज अ स्टार्टर बना सकते हैं, सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सबसे पहले यहाँ पर हमने लिया है चिकन 750 ग्राम्स और इसे अच्छी तरह से वॉश कर देंगे, इसका पानी पूरी तरह निकल जाए। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम नमक 1 टीस्पून, ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर लेंगे 1 टीस्पून, हल्दी लेंगे थोड़ा सा लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, तो ये हमने हाफ़ टी स्पून लिया है। अजवाइन लेंगे हाफ़ टी स्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट हमने लिया है 2 टीस्पून। इसके साथ लेंगे चिली फ्लेक्स 1 टीस्पून, एक नींबू का रस डालेंगे। यहाँ पर मैंने Red chili sauce लिया है 1 टीस्पून भरकर और Dark soya sauce लिया है 1 टीस्पून। इसके साथ ऐड करेंगे हम red food colour 2 pinch. आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे हम रख देंगे फ्रिज में। अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आप इसे ओवरनाइट रखें, नहीं तो आप कम से कम 4 से 6 घंटा इसे ज़रूर रखें। तो ये नेक्स्ट डे मैंने अब इसमें ऐड किया है कॉर्नफ्लावर 2 टीस्पून और बेसन 2 टीस्पून भरकर डालेंगे। इसमें मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स और कुटा हुआ धनिया लेंगे हम हाफ़ टी स्पून। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है। बस इतना पानी डालना है कि इसके ऊपर मसालों की कोटिंग हो जाए और बिल्कुल भी पानी ज़्यादा ना पड़े, तो इस चीज़ का ध्यान देना है। तो बहुत धीरे-धीरे आप पानी डाल के इसे मिक्स करें, बस एक कोटिंग अच्छी सी हो जानी चाहिए। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद अब इसे हम डायरेक्ट फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, हाई फ्लेम पर हम एक एक करके ड्रॉप करेंगे और जब एक साइड से पक जाए उसके बाद इसे हम फ्लिप करेंगे। फ्लिप करने के बाद फ्लेम को हम बिल्कुल मीडियम पे कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे जब तक चिकन पक ना जाए। तो इसे 4 से 5 मिनट लगेंगे पकने में, क्योंकि हमने इसे ओवरनाइट मैरिनेट करके रखा है तो इससे चिकन थोड़ा जल्दी पक जाते हैं। तो यहाँ पर chicken boti fry बनके बिल्कुल रेडी है और इसे मैंने एक कंटेनर में इस तरह से सर्व किया है। तो आप अगर पार्टी या दावत में सर्व कर रहे हैं तो इस तरह से बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसके ऊपर मैंने ड्रिज़ल किया है दही वाली हरी चटनी जो टिक्का और chicken fry के साथ मिलता है बाज़ार में। और बहुत ही सिंपल सी ये चटनी है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लहसुन, नमक और इसे हमने दही के साथ पीस लिया है। तो ये हमारी झटपट से चटनी बन के रेडी हो जाएगी।
आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी original Dilli style chicken fry ki recipe. बहुत ही टेस्टी है, ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से जूसी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है चिकन तीन पाव, यानी कि 750 ग्राम्स। इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे टू टीस्पून, एक नींबू का रस डालेंगे हम और इसे हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन है। इसे मैंने फ्रिज में ओवरनाइट रखा है। ओवरनाइट रखने से ये बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनते हैं और इसे पकने में भी बहुत कम टाइम लगता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप कम से कम चार घंटा ज़रूर रखें। अब नेक्स्ट डे इसमें ऐड करेंगे हम ज़ीरा पाउडर वन एंड हाफ टी स्पून, धनिया powder one and half teaspoon, लाल मिर्चों का पाउडर थ्री फोर टी स्पून, गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, अजवाइन लेंगे वन फोर टीस्पून, चाट मसाला थ्री फोर टीस्पून और रेड फूड कलर ऐड किया है मैंने दो पिंच। कॉर्नफ्लावर लेंगे थ्री टीस्पून और बेसन लेंगे थ्री टीस्पून। तो अच्छी तरह से भर के लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम हंग कर्ड। तो यहाँ पे मैंने थ्री टेबल स्पून दही को एक छन्नी में रख दिया था, जिससे उसका एक्स्ट्रा पानी निकल गया है और हमें एकदम गाढ़ा दही मिल जाएगा। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब ये फ्राई करने के लिए रेडी है। तो यहाँ पर तेल बहुत अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। जब एक साइड से कलर आ जाए उसके बाद हम इसे फ्लिप करेंगे। आप इसे बहुत ज़्यादा चम्मच से चलाएंगे तो इसका जो कवर है वो टूट जाएगा। तो जब एक तरफ से कलर आ जाए फिर इसे हम फ्लिप करेंगे और आप देख सकते हैं कि इसका कवर ज़रा भी कहीं से भी नहीं निकला है। बहुत अच्छी तरह से इस पर कोटिंग हुई है। दूसरे साइड से फ्लिप करने के बाद फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। और ये हमारा chicken fry बिल्कुल रेडी है। बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हुआ है, अंदर से बहुत ही अच्छी तरह पक चुका है। और आप देख सकते हैं तेल में कहीं भी आपको मसाला नज़र नहीं आ रहा होगा। तो ये बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये हमारा original Dilli style chicken fry बनके रेडी है। और इसे सर्व करेंगे हम लेमन स्लाइस के साथ, ओनियन स्लाइस और हरी चटनी के साथ। और चटनी बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए मैंने लिया था थोड़ा सा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लहसुन, नमक और इसे मैंने दही के साथ पीस लिया था। तो ये हमारी चटनी बनके बिल्कुल रेडी है। और इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे हम चाट मसाला। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो हमेशा की तरह लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।